नमस्कार मेरे किर्शी विद्धार्तियों किर्शी योद्धाओ जैसा कि सर ने भी बताया जैसे बहुत बड़ी गोशना बहुत बड़ा एलाने जंग यहां होने जा रहा है तो आप जल्दी से जल्दी से इस लिंक को लैक कर दो शेयर कर दो और बागी सब भाई जो है क्योंक एक बहुत बड़ा एलान करने वाले हैं आपको पता 14 फर्वरी को जो प्रोग्राम हुआ था बहुत शांदार और लाजवात प्रोग्राम हुआ था राजिस्तान के कोनों कोनों से सैक्रों बिद्यारती ब्रगतिसील किशान फार्मर सब इस प्रोग्राम में आए वहाँ पर भी हमारी मुद्दों की बात हुई उसके अलाबा आज क्योंकि यह जो एसपी राजिस्तान है दोस्तों यह किसान पुत्रों का है और किसान पुत्रों के बेटे जो किशान है वो दिली में लड़ रहे हैं और हम आपकी पढ़ाई के लिए यहाँ जैपुर में लड़ रहे हैं तो मेरे किशान पुत्रों आजाओ जल्दी से आपके लिए किसान के बेटों का एक बहुत बड़ा ऐलान है और इस खुसकबरी में आप सब जुड़े हमारे स साथ जुड़े हैं जैएश्बी राहस्तान गोपाल परजापत बहुत बड़ी है रिश्केश परजापत हमारे साथ जुड़े हैं बस एक मिड़ का वक्त तौल लूँगा दोस्तों और फिर आज की जो सुब समाचारे वो मैं आपको दूँगा और साथ समाचार ऐसा होगा कि जिसकी आपको उमीद नहीं थी कि कोई ऐसा भी हमारे लिए कर सकता है चले दोस्तों जल्दी से आप जुड़ जाईए दीपक पंडित हमारे साथ जुड़े हैं गोपाल परजापत हैमन्त नाविक हमारे साथ जुड़े हैं बिलकुल दोस्तों जैट की फीस अंसु प्रिकरिया चालू हो चुकी है जल्दी से आप जाईए दिल्ली में जो लड़ रहे हैं और हम उनके बेटे हैं और आप और हम उनके बेटे मिलके यहां पढ़ाई काम अपना पूरा कर रहे हैं चलेगा दोस्तों अब आज का जो पिटारा है मैं खोलता हूं सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात यह है कि कोरणा काल जैसे खतम हुआ मैं रोज हजारों सेक्ड़ों बच्चों से मिल रहा हूं सबके सामने एक आर्थिक समिश्या पैदा हो गई है कि हम पढ़ेना चाहते हैं लेकिन कैसे पढ़े मुटी मुटी फीस मुटे मुटे काम मुटे जैपुरा कैसे पढ़े पढ़ेना चाहते हैं बेकैसी निकल चुकी है लेकिन दोस्तों उससे पहले दो बात में आपको कहना चाहता हूं दो बात यह थी कि जो दो मुख मुद्धे हमारे चल रहे थे पहला मुद्धा था जैट की फीस कम होने का दोस्तों फाइल प्रोसेज में चल उठेगी और उसमें सायद जब तक जैट का अप्रेल के आसपास फोरम सुरू होगे उससे पहले अपनी जैट की फिस्कम होगी ये आपका और हमारा प्रियास काम आएगा दूसरी बात पद बढ़ने वाली बात वो बात भी आपकी बदान सवाम उठाई जाएगी और 24 तारिक से सत्र सुरू हो रहा है और आपकी बात पुर्जोर तरीके से तो तो यह तो दो चीज है जिन पर हम लगाता लड़ते हुआ रहे हैं मुद्दों पर चर्चा करते आ रहे हैं और यह तो मांगे हमारी पूरी अब में जो मुख्यबाद जो आपके लिए कहने जा रहा हूं क् सब्सक्राइब आपकी आई करशी परवेशक्की उस विग्यवती में आपने देखा सरकार ने बिद्वा परत्यक्ता समारे फोजी भाई हमारे उत्करष्ट खलाडी हमारे इडवलुए सब को सरकार ने अलग लग तरीके से आरक्षण दिया तो दोस्तों मैं आरक्षण तो आपके लिए और हमारे लिए कुछ नहीं होगी तो दोस्तों जिस बाद के लिए आज मैं आपके सामने हाजर हुआ हूँ उसका आज का टाइटल मैंने दिया है कि किरशी छात्रों के सम्मान में एएस-पी राजस्थान मैधान में बिलकुर उतर चुका है एसपी राजस्ता हम हमारे सामाजिक सरोकारों तो लगातार निवाते हुए आ रहें लेकिन कल रात कल रात एक बहुत बड़ी चीज जो मेरी टीम है उस टीम ने कही और वो चीज बहुत एप्रिसेटेबल थी जिसमें एक मुख मुद्दा उगवर के आया कि ये काल जो है बहुत आर्तिक से हर व हम अब आज हो गई 21 तारिक कल है 22 तारिक ये महिना तुमारा 28 फरवरी तक है यानि कि पूरे साथ दिन है दोस्तों इस साथ दिन में जो भी बिद्धियारती किर्शी का बिद्धियारती जो किर्शी के छेतर में तैयारी करना चाहता है चाहे वो किसी भी बर्का हो किसी भी किसान का बेटे हैंatore कि संन के काम नहीं आइगा तो कौनस के काम आएगा तो दोस्तों आज बियुक्य already जाना क्योंकि हमें साम्यव काम करना चाहिए जिसमें समाज हमें एक अच्छी नजर से देखे एक अच्छी द्रश्टी से देखे कोचिंग तो चलती है चलाते रहेंगे चलते रहेंगे लेकिन क्या हमारा कोई नेतिक दात नहीं बनता कि समाज का जो वर्ग जो हमसे जुड़ा है जो हमसे कुछ उम्भीर हो रखता है क्या उस समाज के लिए हम अपने लेबल पर कुछ कर सकते हैं बिलकुल कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों हमारे पास शिक्षा है और शिक्षा का ग्यान क्योंकि एक कावत है कि सरस्वति के भंडार की बड़ी अपूरबबाद जो खर्चे त्यों तो बड़े त्यों खर्चे घट जा तो इसका मतलब यह जो हमारे पास ग्यान दिया है उपर वाले ने इस ग्यान को हम जितना बच्चों तक बाढ़ दे और इस ग्यान को बाढ़ने के लिए दोस्तों जो आज आज की जिस गोषणा के लिए आप इंतजार कर रहे थे जो मैंने आपको कहा और वो गोषणा है आपकी की तारीख 22 फरवरी 22 फरवरी से लेकर के और 28 फरवरी तक डेट नोट कर ले यह आपको याद रखना है 22 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक 22 फरवरी से 28 फरवरी तक डेट याद रखने दुबारा मोलना हूं रिपीट करना हूं आपको इस दोराए जो भी किर्शी पर देचके बिंध्यारती राजिस्तान के किसी भी कोले से हो जैपुर में कई भी पढ़ रहे हो वो एस वी राज्थार आपका स्वागत करता है क्योंकि जो व्मारी टीम है उसने फैसला लिया है कि जो विद्ध्यारती शक्षम नहीं है जो विद्ध्यारती फीस्त नहीं दे सकते कोई बात नहीं उनको हमारी टीम फ्री बैच देगी यानि की किर्शी परव्यक्षक का फ्री वेच आपके लिए लॉंच किया गया है और ये 22 परवरी से लेकर के और 28 फरवरी डेट ध्यार रखे क्योंकि बहुत सारे बच्चे राजिस्तान के बाहर चेहें राजिस्तार के अंदर अलग जिलों में है तो यानि की अब 22 परवर किर्शी के थियास में जहां पर आपको फ्री एज्यूकेशन दी जाएगी इसके अंदर 22 से लेकर 28 फरवरी तक आपके रेशेशन होंगे अब पर किरिया आप सुन ले और ये बैच एक मार्च से स्टार्ट होगा ध्यान दखें यानि की एक बार से आपका सुपरवाइजर क बैच स्टार्ट होगा फ्री जिसमें हमारी पूरी टीम आपको पुर जोर मैनत कराएगी आप कहीं से भी हो किसी भी जिले के हो गौव के हो धाड़ी के हो आप किसी भी वर्क के हो लेकिन एस बिरास्थान के लिए सिर्फ आप एक किर्शी विद्यारती हो किसानों के बेटे हो और यह हम हमारा दायत्म आपके लिए निवा रहें इसमें मात्र आपका जो रखा गया मात्र 1100 रुपे सिर्फ इसके लागा की कोई भी फीस आप से नहीं ली जाएगी और इस फीस में एक बहुत शांदार टीम के द्वारा आपको कर्ची परवेचक की तैयारी करवाई जा तो वो कि मिद्ध्यारदी हमारी ऑफिस से तरह चार रेहां रखर UH के हैंड़्थ में आपको बता दूं रिदिशिंद़ी च्छाया आप इस्पी की लॉकेश़ रहा है डि़ाने को आना है रिदिशिंद्टी सर्वा सब्सक्राइब करना है एसपी राजिस्थान काजू आफिस है दोस्तों यह है रिद्धी शिद्धी चोड़ायतर जैपुर के अंदर ध्यान रखे यहाँ पर 22 फरवरी से लेकर के 28 फरवरी तक ध्यान रखे 22 फरवरी से 28 फरवरी तक आपके राजिस्थान चालो है और एक मार्च से आपका बैच स्टार्ट होगा जिसमें आपको सुपरवाजर की शांदार तरीकी से त्यारी कराई जागी तो यह पी रास्तान आपका श्वागत करता है और इसके बीचे में मेरी टीम को आपके सामने प्रजेंट करता हूँ जो अभी आपके मेराथन में चल रहे थे दिलिप जौदरी जी आपसे पस्पारण की क्लास पढ़ाएंगे आए दिलिप जी में एस्पी राजस्थान मेधान में यार किते बड़ी ब्रांचे चलती है जेपुर में हर एक समाज का बंता ऐसे बीड़ा उठा के चलता है कि मैं उनको फ्रीवे पढ़ाओ पर उन्ति यहां पर क्या में टाइटल किसान सारे हो है चाहे वो किसी भी विरातरी से हो किसान कि होता है वो चैती करता है वो किसान है उसमें को इसइयो नहीं मियनी सब्स्टेश में किसान ना हूते वह यार यार वहां पर वहां साथा वरटर पे इतने बड़े लड़ायान मोल लेते हैं और बड़े-बड़े जो दान दाता हैं वो एक एक दो तो करोड फैंक देते हैं ऐसे रुपे तो हम किसानों के बच्चों के लिए ऐसा कदम ना उड़ा सकते हैं उसमें आपको उफ्लाइन क्लास दी जाएगी एक मार्ट से उसमें बड़े-बड़े जो कर्शी के ग्याता हैं वो सेवा करना चाहते हैं आप जैपुर में किसानों के बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं तो एक तारीक को अपने 22 तारीक से लेका थाइस तारीक से उसके रजिस्ट्रेशन हैं तो जादा से जादा पता है जैपुर में दूसरी टेम में बुलाना चाहूंगा मुकेश चौधरी को जो मुकेश चौधरी हाली में फर्स्ट्रेड लेक्च्चरर बढ़े हैं कर्शी ज्ञान के और उनके मन में एक जज़वा था जुनून था कि आखिर मैं क्या कर सकता हूं इस किर्शी क्योंकि बजार का जो महावल है जो किर्शी के जो इस्टूर्स है इन्होंने ऐसा महावल घराब कर रखा है उसके बीच में उनकी ये तमन्ना थी और इस तमन्ना को पढ़ाऊंगा आप लोगों को किर्शी प्रविशक के बैच में मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि एस पी राजस्तान इससे मैं पहले से जुड़ा हुआ था पर मेरे एक दिल की तमन्ना थी कि मैं कोई भी बैच फिरी पढ़ाऊं उसके लिए सर मेरे लिए राजी हुए और मैं इनका समर्थन करता हूं जो भी बंदा कहीं का भी हो चिरास्तान में किसी भी ब्रादरी का हो जो अपना या तो आकर रजिश्टेशन करवा दे या ओनलाइन का ओप्सन होगा उस पे रजिश्टेशन करवा दे 28 फरवरी तक एक मार्च के बाद में या एक मार्च से आपकी क्लासे continue start रहेंगी किसी को कोई भी प्रोब्लम नहीं होगी यह मेरा वादा है यदि आप मुझे विश्वास करते हो तो मैं कहता हूं कि मेरे पिछले बैच पढ़ा हुए है मेरे 18 कुशन 20 में से होटी कल्चर में मेरे एजेटिक का है थे नोट्स में से कोई बोले य सुझाटे हुए है तो इसलिए मैं भी को चाता कि किसानों की सबसे ज्यादा हुई है ना उनको कुछ मिला ना कुछ सरकार दे रही है उपर से यह हैं अध्यादेस जारी कर दिया इसके लिए बाहर पड़े हुए है ना तो अपनी को समाल पा रहे है इसलिए मैंने यही और कम समय में आप जल्दी से जल्दी जयपूर पधार कर अब एक मार्श से इस क्रिशी प्रवेश्च क्लासों का लाव उठाए बस मैं इतना है कहना चाहता हूं बस मेरे को आपका इंजार एक मार्श को जितने वी ज्यादा आउस दगे कोई बाउंडेशन नहीं है बस बाउ और यह टीम जो है अगरिकल्चर की वो टीम है मजबूत जिसने यह बीड़ा उठाया है और इस बीड़े के साथ आपका हमें सम्मान करना है क्योंकि साइद यही हमारे लिए सच्ची आहूती होगी उनके सानों के लिए जो हमारे लिए साजा पर बोर्डर पर बैठे हुए ह अनिल जी 22-28 पर बोरी डेट याद रखना वेटा 22-28 पर बोरी और इसमें ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमारे साथ जुड़ी है सरके साथ जुड़ी है ताकि हम किसान कुत्रों को आपकी सेवा में लगा सके किसानों की सेवा कर सके हम लोग क्योंकि किसान कुत्र ही किसानों की सेव सही से कर पाएंगे तो धन्यवाद विटा जादा से जादा जुड़ी है 22-28 परवदी को चले दोस्तों तो देखो मैं आपको बता दूँ कि आपको 22-28 परवदी के बीच में अपने रेस्टिशन करवान है उसके बाद एक मार्स से आपका बैस स्टाट होकर कंचीनियू जब तक आपका कोर्स कंप्लीट नहीं होता है यह बेस्ट तब तक चलेगा तकरिवन एमान के चलेगी तीन से साड़े तीन मेने का एक कोर्स होगा तो आप राजस्तान में कहीं है कैसी भी कोचिंग में पढ़ रहे हैं उससे मुझे कोई फरक नहीं पढ़ता आप सीधे चले यह जो है ध्यान रखें आप जब प्लेक्टोर पर जाते हैं तो वहां ASP राजस्तान पूरा लिखना है और उसके साथ साथ सबसे बड़ी चीज जो आपको देखनी है वो यह है दोस्तों कि आपको यह लोगो देखना है यह लोगो क्योंकि देखो नाम तो वहां से ASP से मिल ग्रीन कलर में हैं जिसमें ASP राजस्तान लिखा हुआ है वही अपना ओरिजिनल एप है उसको आपको डाउनलोड करना वहां पर आपको बैच में जाना है और बैच में जब आप जाओगे तो वह आपसे कोड मांगेगा तो आपको कोड क्या डालना है वह मैं आपको बता द करना है और जो बच्चे जैपुर में जैपुर के आसपास रहते हैं वह तो आकर के सीधे और इस्टूट में आकर के ऑफलान रेशन करा सकते हैं और एक मार्श आपकी क्लासे शुरूंगी पांसा दिन आपको इसलिए ताकि आप सारी वेवस्ता अपनी रहने के करने की जू आप सब मेरे साथ जुड़े उसका आप सबका बहुत-बहुत आर्देकावार नमस्कार